अरे भाई, हिंदुओं का त्यौहार है दिवाली, छठ, ये पूरा कार्तिक महीना हिंदुओं के बार त्यौहार के लिए जाना जाता है। ऐसे में ट्रेनों की संख्या को कम कर देना और हिंदू या जो धर्म के मानने वाले लोग हैं उनके लिए नारकीय जीवन था। क्या नरेंद्र मोदी जी जैसे लोग हिंदू धर्म को मानते हैं, जिन्होंने जसोदा बेन के मांग में सिंदूर भरकर, जिसने अग्नि के साथ फेरे लिए, जिसने सात वचन निभाए, जिसने सात जन्म जीने मरने की कसम खाई, एक जन्म में ही छोड़ दिया, वो न बेचारी सुहागन रही, न कुमारी रही, न विधवा रही। क्या इसको आप हिंदू धर्म कहेंगे कि हम दूसरे धर्म को नीचा दिखाने की बात कहते? कोई भी धर्म नहीं सिखाता है, कोई भी धर्म कि आप उसको गाली दीजिए, उस धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोग खुश होंगे और वो आपको चंदा देंगे। देश में यही चल रहा है। ये लोग नफरत के सौदागर हैं। आपको शिक्षा कैसे मिले, उस स्कूल के लिए बात कीजिए, कॉलेज की बात कीजिए, अस्पताल की बात कीजिए। कभी इन धार्मिक धर्म के नाम पर जो देश लूटने वाले लोग हैं, जो देशद्रोही लोग हैं, कभी क्या इनका आपने देखा है कि वो अस्पताल की लड़ाई लड़ रहे हैं, कभी स्कूल कॉलेज की लड़ाई लड़ रहे हैं? कभी कोरोना काल में देखा कि नहीं हम बुद्धिस्ट हैं, हम बौद्धों को घर तक पहुंचा रहे हैं, हम हिंदू हैं, हिंदुओं को घर पहुंचा रहे हैं, हम मुसलमानों के ठेकेदार हैं, मुसलमानों को घर पहुंचा रहे हैं? ऐसा नहीं था। मोहन भागवत का दामाद मुसलमान है। भाजपा में आपने रामलाल को देखा होगा, रामलाल का दामाद मुसलमान है। शाहनवाज हुसैन किसका दामाद है? मुख्तार अब्बास नकवी किसका दामाद है? ये तो मोहन भागवत जी बताइए कि मोहन भागवत कहते हैं हिंदू कम हो रहे, क्यों कम हो रहे हैं? आप बीएमडब्ल्यू कार में चलते हैं, आप जेड प्लस सुरक्षा लेते हैं, आप अपने लिए नया कार्यालय बना रहे हैं, उसके लिए हिंदू धर्म कमजोर नहीं हो रहा, कम नहीं हो रहा। जब भारत का प्रधानमंत्री हिंदू है, जब राष्ट्रपति हिंदू है, मुख्यमंत्री हिंदू है, राज्यपाल हिंदू है, पुलिस कमिश्नर हिंदू है, एसपी हिंदू है, कलेक्टर हिंदू है, तमाम अधिकारी हिंदू है, तो अब हिंदुओं के बारे में अगर इस तरीके की बात मोहन भागवत कहते हैं तो मोहन भागवत जैसे लोगों को अपने घर में झांकना चाहिए। मोहन भागवत का दामाद मुसलमान है, उनकी भतीजी किससे शादी किया? भाजपा में आपने रामलाल को देखा होगा, रामलाल का दामाद मुसलमान है। शाहनवाज हुसैन किसका दामाद है? मुख्तार अब्बास नकवी किसका दामाद है? ये तो मोहन भागवत जी बताइए।
बात का है ना, तमाम लोग जो हैं वो धर्म परिवर्तन कर रहे हैं।
अरे भाई, कौन क्यों कर रहे? हमें इसकी जो, जो जरूरी है। और आपने कहा कि हिंदू धर्म, हिंदू शब्द जो है वो गलत शब्द है। समझिए, हम सनातनी हैं, हम सबसे पुराने लोग हैं और हमारा जो जितने आप आ, सभी धर्मों में देखे होंगे आराध्य को, कुछ लोगों ने इसको व्यापार बना लिया है कि आप उसको गाली दीजिए, उस धर्म के लोग दूसरे धर्म के लोग खुश होंगे और वो आपको चंदा देंगे।
देश में यही चल रहा है। ये लोग नफरत के सौदागर हैं। आपको सबके वक्तव्य का निरीक्षण करना होगा। सवाल है कि जितने भी आराध्य देव, चाहे वो किसी भी धर्म के हों, इंसान के रूप में जन्म लिया और उन्होंने कहा भूख सबको लगती है, इसलिए उनके रोजी रोटी की व्यवस्था होनी चाहिए। बीमार सब होते हैं, इसके लिए उनके स्वास्थ्य की व्यवस्था होनी चाहिए। सबको तकलीफें होती है तो उसके लिए कल्याण की बातें होनी चाहिए। ये आज के डेट में कोई नहीं करता। ये सारे के सारे चंदाखोर लोग हैं, कमीशन खोर लोग हैं, ये नफरती सौदागर लोग हैं, ये विदेशी शक्तियों के हाथ में बिके हुए लोग हैं जो हमारे देश को कमज़ोर कर रहे हैं। हमारा कोई भी धर्म कोई गाजर मूली थोड़े ना है।
तो ये समानता नहीं है इस धर्म में जो लोग छोड़ के जा रहे हैं।
देखिए सारी चीज़ें हैं, फिर आप वही बात है, आप आइए प्रभु श्री राम, माँ सीता के लिए रावण का वध किया, लंका तक की यात्रा तय की। क्या नरेंद्र मोदी जी जैसे लोग हिंदू धर्म को मानते हैं, जिन्होंने जसोदा बेन के मांग में सिंदूर भरकर, जिसने अग्नि के साथ फेरे लिए, जिसने सात वचन निभाए, जिसने सात जन्म जीने मरने की कसम खाई, एक जन्म में ही छोड़ दिया, वो न बेचारी सुहागन रही, न कुमारी रही, न विधवा रही। क्या इसको आप हिंदू धर्म कहेंगे? आप धर्म की व्याख्या किस हिसाब से करते हैं, ये आपका कर्तव्य है। आप समझिए, सबको इजाज़त है। सनातन धर्म में विश्व वसुधैव कुटुंबकम की बात होती है, सनातन धर्म में नर ही नारायण की बात होती है, सनातन धर्म में सर्वजन हिताय सर्वजन सुखाय की बात होती है। सनातन धर्म में पेड़ कैसे जिंदा होगा इसकी व्यवस्था है कि हम पेड़ में जल डालते हैं, पेड़ की पूजा करते हैं। जल के जीव कैसे जिंदा होंगे इसलिए हम जल के जीवों को दाना डालते हैं। वायुमंडल के जीव कैसे जिंदा रहेंगे इसके लिए हम वायुमंडल के जीव को दाना डालते हैं। आप देखते होइएगा कुत्तों को खिलाने की परंपरा है, गाय को खिलाने की परंपरा है। ऐसे में कोई भी धर्म नफरत की बात नहीं कहता। आप आइए, इन लोग उस समय हिंदू धर्म के पुरोधा थे। मोहन भागवत जैसे लोगों को क्या घर से बाहर नहीं निकलना था? जब बहुत बड़ा कोरोना पेंडेमिक हुआ तो लोग, गर्भवती माताएं बहनें, हमारे देश की महिलाएं सड़कों पर बच्चों को जन्म दे रही थी। लोग सड़कों पर, पर रेल के पटरियों पर कटकर मर रहे थे। लोग पैदल घर नहीं जा पा रहे थे। कोई अपने बीमार माँ को अपने कंधे पर लाद कर पुणे से दरभंगा तक घर गया। कोई बेटियां, जिस बेटी को हम पूछते हैं वो तेरह साल की बेटी साइकिल पर अपने बीमार पिता को लेकर गया। उस समय मोहन भागवत और मोहन भागवत के टट्टू कहाँ थे? उस समय क्या हिंदू धर्म नहीं दिखा? क्या मोहन भागवत जैसे देशद्रोहियों को यह नहीं दिखा कि जब हिंदुओं के लाश को मिट्टी में दफनाया गया थे? हिंदू धर्म में सोलह संस्कारों में एक अंतिम संस्कार भी है। तो आप सब
तो ये ऐसा भारत तो मोहन भागवत भी बनाना चाहते हैं ना, जातिहीन भारत की बात कर रहे हैं वो।
निश्चित किस जाति हिंद भारत की बात,
देखिए कह रहे हैं कि भारत को जाति खत्म करनी पड़ेंगी अब।
तो किसने? हाँ बिल्कुल, जातियों का कोई भी जिक्र धर्म में नहीं है। समझिए, जातियां आपस में नफरत के लिए नहीं है। जातियां बिल्कुल ये जो लोग हैं, जो धार्मिक ठेकेदार हैं, जो मुनाफे के लिए काम करते हैं, वो ऐसा करते हैं। आपने देखा होगा निषाद राज, त्यागराज, अब जरासंध को क्या कहेंगे? भगवान श्री कृष्ण के नाना थे, आप हर जाति से कहेंगे? ऐसा नहीं होता गुरु, सभी का सभी में सब कुछ होता था, शादी विवाह, रिश्तेदारी होती थी। तो आप आइए ना, आप रघु और यदु भाई थे, रघु के वंशज रघुवंशी हो गए, यदु के वंशज यदुवंशी हो गए। तो ये सब चीज़ें मिथ्या चीज़ें हैं, हमें उन चीज़ों में नहीं जाना चाहिए।
आप मिथ्या मानते हैं इनको सबको?
मैं सब जो वो चीज़ें जो इंसान को तकलीफ देती है, जो इंसान को इंसान से दूर करती है, मैं उन सब को मिथ्या मानता हूँ। चूँकि हमारे आराध्य देव प्रभु श्री कृष्ण ने ये साफ और साफ कहा, नर ही नारायण है। भूखे को खाना खिलाओ, प्यासे को पानी पिलाओ, बीमार का तामीरदारी करो, यही हम सभी धर्म सिखाता है। धर्म सीखिए, धर्म को पढ़िए। आप कुरान भी अगर देखे होंगे, कुरान में चालीस घर कोई भूखा नहीं होना चाहिए, कुरान में दारू नहीं पीना चाहिए, हिंदू धर्म में भी दारू नहीं पीना चाहिए, बौद्ध धर्म में भी नहीं पीना चाहिए। कितने लोग हैं जो नशा का आदी नहीं है भैया? तो उस समय आप धर्म नहीं मानते, एक दूसरे को गाली देना वर्जित है धर्मों में। आप धर्मों, अपने अपने धर्म शास्त्रों को पढ़िए जो आपके बाप दादा पढ़ते आए हैं। हम सभी धर्मों का सम्मान करें, जो धर्मों में अच्छाइयाँ हैं उसका हम तहे दिल से उसका स्वागत करें और अपने आचरण में अपनाएं। यही चीज़ है। आप बाइबल पढ़िए, आप नास्तिक शास्त्र पढ़िए, आप, आप पढ़िए सरल गुरु ग्रंथ साहिब पढ़िए, आप रामायण पढ़िए, आप गीता पढ़िए, आप राम कुरान पढ़िए, कहीं नफरत की बातें नहीं हैं। ये चंद लोग हैं जो इस पर आमदनी करते हैं।
लेकिन कहा कहा जाता है सनातन धर्म से ही बौद्ध धर्म की स्थापना हुई, उधर से ही लोग इधर आए।
देखिए, आपने संदीप पात्रा का भी बयान सुना होगा, विष्णु के अवतार भी माने जाते हैं।
और विष्णु का हम्म हाँ।
अब हम तो उस समय थे नहीं, हम तो इस समय हैं। हमारे लिए आप अगर बौद्ध हैं तो भी इंसान हैं, और ये ईसाई हैं तो ये भी हमारे भाई हैं।
तो इतना बवाल क्यों फिर इस पे?
वो ये बवाल राजनीतिक रोटी सेकने वाले लोग करते हैं।
हाँ।
एक बात बताइए, पचहत्तर साल हो गए आज़ादी के, जातियों के नाम पर और धर्म के नाम पर व्यापार करने वाले जो व्यापारी हैं, कभी क्या कॉन्स्टिट्यूशनल क्लब में प्रोग्राम करने से क्या उस जाति का कल्याण होगा? आप उस समाज में जाइए, वहाँ लोगों को शिक्षा कैसे मिले, उस स्कूल के लिए बात कीजिए, कॉलेज की बात कीजिए, अस्पताल की बात कीजिए। कभी इन धार्मिक धर्म के नाम पर जो देश लूटने वाले लोग हैं, जो देशद्रोही लोग हैं, कभी क्या इनका आपने देखा है कि वो अस्पताल की लड़ाई लड़ रहे, कभी स्कूल कॉलेज की लड़ाई लड़ रहे? कभी कोरोना काल में देखा कि नहीं हम बुद्धिस्ट हैं, हम बौद्धों को घर तक पहुंचा रहे हैं, हम हिंदू हैं, हिंदुओं को घर पहुंचा रहे हैं, हम मुसलमानों के ठेकेदार हैं, मुसलमानों को घर पहुंचा रहे हैं? ऐसा नहीं था। सीखिए, जाइए गुरुद्वारा, सुनिए सुनिए, अकबकाइए नहीं, अरे भैया कल्पना कीजिए ना, बंगला साहब गुरुद्वारा जाइए, शीशगंज गुरुद्वारा जाइए, वहाँ जाइए, किस तरीके से मानव सेवा किया जाता है।
लेकिन जो लेकिन जो कल्पना
मैं वही चीज़ कह रहा हूँ कि
तो हिंदू धर्म में मानव सेवा नहीं की जाती है।
सब में धर्म है मानव सेवा, आपने नहीं की होगी, आपने नहीं पढ़ा होगा हिंदू धर्म को। यही मैं कह रहा हूँ, हम जिस धर्म में हैं, हम देखिए हम इसकी भी इजाज़त नहीं देते कि आप इस्लाम को गाली दो, बौद्ध को गाली दो, हिंदू को गाली दो, सिख को गाली दो, आप उसको गाली दो, इसकी इजाज़त मैं नहीं देता। और मैं उन चंदाखोरों में से शामिल नहीं हूँ। मैं इस देश का बेटा हूँ, सभी धर्मों का सम्मान करता हूँ। जो इंसान है, इंसान इंसान से मोहब्बत करे, इंसान इंसान को पूजे, इंसान की सेवा, नर की सेवा, नारायण की सेवा, ये हमारा धर्म सिखाता है। इसलिए किसी भी धर्म पर नो कमेंट।